नमस्कार, आप देख रहे हैं live India har pal. मैं हूं आपके साथ रेखा मिश्रा। लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण को लेकर के लगातार नामांकन का दौर जारी है। ऐसे में हम आपको सीधे लखनऊ लिए चलेंगे, जहां इस वक्त हमारे सहयोगी सत्येंद्र मौजूद हैं और इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी जो है वो अपना नामांकन दाखिल करने पहुंचे हुए हैं। सीधे हम ले चलेंगे अपने दर्शकों को सत्येंद्र के पास। सत्येंद्र, बताइए, इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी जो हैं वो नामांकन दाखिल करने पहुंचे हैं रविदास मल्होत्रा, क्या कुछ अपडेट है, क्या कुछ जानकारी है सत्येंद्र?
होगा, हर मोहल्ले के अंदर सफाई कार्ड होगा, नौजवानों को आठ हजार पाँच सौ रुपया
जी, रविदास मल्होत्रा यहाँ कलेक्ट्रेट पहुंचे हैं नामांकन दर्ज दाखिल कराने। हमारे सामने ही आप हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर बड़ा जन सैलाब इनके साथ है, पूरा रोड शो निकाला गया है।
पच्चीस लाख जो नौकरी थे आज भरने का काम होगा, मिलेगा, मिलेगा और लोगों को उनका हक अधिकार न्याय सम्मान मिलेगा।
साथ ही साथ मोहनलालगंज लोकसभा सीट से जो प्रत्याशी हैं आर के चौधरी, वो भी इस, इस दौरान देखे गए हैं। हम उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। और जा... क्या कहना चाहेंगे,
लेकिन नीरज जी ने तो कहा कि आप लड़ाई में नहीं, सरवर मलिक लड़ाई में है।
वो बी टीम के आदमी है और जो नीरज, देखिए भाजपा कहती है परिवारवाद नहीं है, और ये परिवारवाद नहीं है कि उनका बेटा भी उपाध्यक्ष है, उनका बेटा विधायक है, और जो है इस बार उनको मालूम पड़ेगा लड़ाई में कौन है और कौन जीत रहा है।
क्या क्या कहें, क्या क्या रहेगा? लाइव लाइव चल रहा है, क्या मुद्दे हैं?
भैया चश्मा ले लो, चश्मा चश्मा दे दो, हई चश्मा ले लो।
लाइव चल रहा है, क्या कहना चाहेंगे? नामांकन दर्ज कराने जा रहे हैं,
भैया अच्छा।
अरे रुक जाइए,
लाइव चल रहा है, क्या
हम लोग नामांकन करने आए हैं, शहर के अंदर से जुलूस निकला है, पूरा जन सैलाब उमड़ पड़ा है, जनता उमड़ पड़ी है। और जब भारतीय जनता पार्टी के सांसद नामांकन करने आए थे तो लोग उनको एक देखने के लिए कह रहे थे कि पांच साल के बाद दिखाई पड़े हैं, और उनके पचानवे परसेंट लोग लखनऊ के बाहर के थे, हमारे हंड्रेड परसेंट लोग जो हैं लखनऊ के हैं। और लखनऊ ने आज ही फैसला कर दिया है कि हम राजनाथ सिंह को बहुत बड़े अंतर से चुनाव हराने का काम करेंगे। इस बार लड़ाई भाजपा की जनता से हो रही है और जनता भारतीय जनता पार्टी को हराने का काम।
बड़ा जन सैलाब है, क्या प्राथमिकताएं रहेंगी आप? प्राथमिकताएं क्या क्या रहेंगी? तो आप देख सकते हैं ये आ, किस तरीके से यहाँ नामांकन कार्य चल रहा है। और यहाँ का जो सीन आप देख सकते हैं ये कलेक्ट्रेट का है। यहाँ आज समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के जो इंडिया गठबंधन के जो प्रत्याशी हैं वो आज नामांकन दर्ज करा रहे, यहाँ पर दाखिल कर रहे हैं। आर के चौधरी यहाँ मोहनलालगंज लोकसभा सीट से आज अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर रहे हैं। इससे पहले आप देखिए किस तरीके से तमाम जो है सुरक्षा व्यवस्था और पुलिस के तमाम जवान भी मौजूद हैं। बड़ी मुश्किलों के बीच यहाँ जो है इनसे बातचीत हो पाई है, पूरी जानकारी मिल पाई है। इससे पहले आप ये तस्वीरें देखिए किस तरीके से तमाम अधिवक्ता का भी इनके साथ कहीं ना कहीं जुड़ाव दिख रहा है। तमाम जन सैलाब इनके इस रोड शो में देखा गया है। उनका कहना है कि जो यहाँ के जो केंद्रीय मंत्री हैं और यहाँ के सांसद राजनाथ सिंह है वो बाहर से जो है लोगों को लेकर आए थे, इनका कहना है। और ये कह रहे हैं कि हमारे साथ जो लखनऊ की जनता है वही जनता हमारे साथ है और ऐसे में ये जनता लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में इनको जवाब देगी, मतलब भारतीय जनता पार्टी के और प्रत्याशी को जवाब देने की देने जा रही है, ऐसा इनका कहना है। फिलहाल ये तो देखने वाली बात होगी जिस तरीके से तमाम लोग इनके साथ इस नामांकन पर्चा दाखिल करने के दौरान मौजूद रहे हैं और जब चुनाव होगा तो उसमें चल जाएगी रेखा।
तो मेरे साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए live India har pal. नमस्कार।